तो aaj hum seekhenge kese krte hain अपने Windows 10 के अंदर कंप्यूटर के अंदर अपने वाईफाई हॉटस्पॉट को enable. तो बेसिकली आपको कुछ नहीं करना है, अपने यहाँ पे सेटिंग्स पे चले जाना है। तो यहाँ पे स्टार्ट बटन पे जाके आपको यहाँ पे राइट क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन दिख जाएगा, तो सेटिंग्स पे कर लेना है क्लिक। सेटिंग्स पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार से दिख जाता है, जिसके आप देख पा रहे हैं यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिख जाएंगे। तो यहाँ पे चले जाना नेटवर्क एंड इंटरनेट पे। नेटवर्क एंड इंटरनेट पे जाते ही आपको यहाँ पे वाईफाई का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो यहाँ पे चले जाना है मोबाइल हॉटस्पॉट में। तो मोबाइल हॉटस्पॉट पे जाते ही आपको यहाँ पे कर लेना है क्लिक। क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार से ऑप्शंस आ जाने चाहिए, जहाँ पे लिखा है wifi, Bluetooth, share my connection, और यहाँ पे हमारे जो डिवाइस का नाम है, नेटवर्क का नाम, वो यहाँ पे H P O three A seven Q कुछ कुछ लिखा हुआ है। तो ये हमारे डिवाइस का नाम है H P O three A O Q जो भी यहाँ पे ब्ला ब्ला ब्ला। उसका पासवर्ड यहाँ पे ये है सिक्स नाइन वगैरह वगैरह। अगर आपको यहाँ पे पासवर्ड चेंज करना है तो एडिट पे क्लिक कर लीजिए एंड एडिट पे क्लिक करके कुछ भी आप पासवर्ड यहाँ पे दे सकते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हम पासवर्ड देते हैं one two three four five six seven, तो ऐसा कुछ दे देते हैं पासवर्ड, ईजी रहेगा, सेवन एट ओके। तो देने के बाद यहाँ पे सिंपली कुछ नहीं, पासवर्ड चेंज हो जाएगा। पासवर्ड चेंज होने के बाद आप यहाँ पे नोटिस करोगे कि जैसे ही आप कोई भी डिवाइस कनेक्ट करने की कोशिश करते हो उससे पहले आपको यहाँ पे शेयर करना पड़ेगा अपने मोबाइल हॉटस्पॉट को। तो कर लेते हैं इसको enable, ये अभी बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ रहता है, तो enable कर लिया हमने यहाँ पे। enable करते ही यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, अपने जो, जो भी आपके हाथ में डिवाइस है, कुछ भी डिवाइस, आइदर वो लैपटॉप हो या फिर फ़ोन हो, उसको कर लेना है ओपन। ओपन करते ही यहाँ पे आपको चले जाना है अपने वाईफाई सेटिंग्स पे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमारे वाईफाई सेटिंग्स कुछ यहाँ पे, एंड वहाँ पे आप नॉर्मली इस वाईफाई से हम कनेक्टेड रहते हैं बाय डिफ़ॉल्ट, बट अभी हमको करना है इस वाले वाईफाई से कनेक्ट, तो उस पर कर लेते हैं क्लिक। अब आपको यहाँ पे सेम पासवर्ड डालना है क्योंकि यहाँ पे दोनों नेटवर्क नेम सेम है, तो उसी नेटवर्क नेम का यहाँ पे पासवर्ड भी डालना है आपको। तो यहाँ पे जो पासवर्ड है one two three four five six seven eight, तो ये हमारा पासवर्ड है और कर लेते हैं इसको ओके। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं इजीली कनेक्ट हो चुका है हमारा यहाँ पे, जो कि है H P O three A इसी नाम के साथ। तो मतलब हमारा ये जो चीज़ है मोबाइल हॉटस्पॉट जैसा वर्क करता है हमारा कंप्यूटर या फिर कह लो हमारा लैपटॉप। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी। ऐसी और वीडियोस के लिए मैं लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।